कॉमरेड अमराराम इस क्षेत्र से कई बार विधायक रहे हैं दोत से, और उस समय उनकी कार्यशैली सबने देखी। उनका विकास से कोई लेना देना दूर तक का है नहीं, न उनके विकास की कोई सोच है, न उनका विकास कोई विजन। उनका विजन केवल आंदोलन करना है, छात्र राजनीति के माध्यम से गुंडे तैयार करना है, वो अपने काम में काम करेंगे।
चुनाव के अंदर अनेक प्रकार की जो भ्रांतियाँ रही, जनता को गुमराह करने का काम हुआ, नीचे थी हम यहाँ सीकर के अंदर असफल रहे।
क्योंकि जो मध्य वर्ग की कमर जो टूट गई थी ना महंगाई से, उस पर भी थोड़ा अंकुश लगेगा।
पिछले दस सालों में जैसे सीकर इस बार एनडीए को नहीं मिला, चूरू, झुंझुनू, नागौर ये नहीं मिला, तो इसकी वजह से ऐसा नाराज़गी तो नहीं हो जाएगी कि इधर से सांसद नहीं मिला तो काम ज़्यादा नहीं करा। नमस्कार, मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं sikar sandesh. आज़ादी के बाद प्रधानमंत्री नेहरू हुए जिन्होंने तीन बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली और उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। सीटें भले ही कम हुई हो लेकिन उसके बावजूद भी आप प्रधानमंत्री बन रहे हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी सीकर के जिलाध्यक्ष कमलजीत सिखवाल और उनके अन्य साथी। और आपसे हम जानना चाहेंगे कि तीसरी बार प्रधानमंत्री जी शपथ ले रहे हैं, पिछले दस साल का कार्यकाल देखा, चुनाव हुए, चुनाव आपने जीता, अब कैसा आपको लग रहा है कि तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ लेने जा रहे हैं?
माननीय नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बन रहे हैं। ये ऐतिहासिक पल है कि यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को देश की जनता ने फिर चुना है और जनता ने उनमें विश्वास जताया है। जिस प्रकार से विपक्ष ने जिस प्रकार की भ्रांतियां फैलाई, जिस प्रकार का वातावरण निर्माण किया, जिस प्रकार से जनता को गुमराह करने का काम किया, उन सब के बावजूद भी एनडीए को बहुमत मिला और प्रधानमंत्री जी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। निश्चित रूप से जिस प्रकार से 10 साल में देश के आत्म देश के स्वाभिमान में वृद्धि हुई, जिस प्रकार से देश और की जो छवि विश्व पटल पर एक सुदृढ़ राष्ट्र के रूप में हुई, देश की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई है और जिस प्रकार से देश के युवाओं में, महिलाओं में और किसानों में जिस प्रकार का जोश और उत्साह है और जिस प्रकार से देश प्रगति के पथ पर बढ़ रहा है, निश्चित रूप से प्रधानमंत्री जी का जो विजन है कि भारत विकसित राष्ट्र बने, उस दिशा के लिए गंभीरता से माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में प्रयास होंगे और निश्चित रूप से भारत विकसित राष्ट्र बनेगा। और हम सब की मंगल कामना है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी देश के विकास में तो अग्रणी भूमिका का निर्वहन करेंगे ही, किंतु हमारे क्षेत्र की जनता ने जिस प्रकार से कुछ कमियां रख दी है उनको भी नज़रअंदाज करते हुए हमारे सीकर लोकसभा क्षेत्र पर भी विशेष कृपा करके इस क्षेत्र के विकास में भी योगदान करेंगे।
अगले पाँच साल बहुत महत्वपूर्ण होंगे ये कहा जा रहा है, ताकि जो चीज़ें अच्छी हो रही है उनको और अच्छा किया जा सके और कुछ चीज़ों में जहाँ दिक्कत है उनको भी बेहतर किया जा सके। अगले पाँच साल के लिए आप बीजेपी के खास तौर से जो लोग हैं उनकी क्या उम्मीदें हैं कि देश में या सीकर में या राजस्थान में क्या अच्छी चीज़ें इन अगले पाँच सालों में हमें देखने को मिलेगी?
देखिए, आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष में हमने ये देखा कि आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के शपथ लेने के बाद में इन दस सालों में जिस प्रकार से मेडिकल के क्षेत्र में विकास हुआ, जिस प्रकार से मेडिकल कॉलेज खुले, जिस प्रकार से आईआईटी खुले, जिस प्रकार से आईआईएम खुले, जिस प्रकार से कोरोना जैसे महामारी में भी हमारा भारत विदेशों की तरफ नहीं देखता रहा और एक आत्मनिर्भरता के रूप में, आत्मनिर्भर भारत के रूप में नजर आया। जिस प्रकार से कोरोना की वैक्सीन हो या अन्य उपकरण हो, कोरोना जैसी आपदा के समय में विश्व के अन्य देश भारत की ओर देख रहे थे और इन दस वर्षों से पहले भारत दुनिया की तरफ देखता था। तो भारत एक मजबूत देश के रूप में विकसित हो रहा है और निश्चित रूप से आने वाले पाँच साल में भारत आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में विकसित भारत बनने की ओर अग्रसर होगा और निश्चित रूप से देश में चहुमुखी विकास होगा और हमारे क्षेत्र में और प्रदेश में भी जिस प्रकार से प्रदेश में डबल इंजन की सरकार है, आदरणीय मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जी, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में इस प्रदेश को भी आगे बढ़ाने का काम करेंगे। देश निश्चित रूप से एक बड़ी ताकत और महाशक्ति के रूप में उभर करके आएगा, ऐसी मंगल कामना है।
यहाँ पे थोड़ा सा मैं करेक्शन चाहूँगा कि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के समय में ये एक पॉलिसी थी कि हम किसी भी हाल में विदेशों से मदद नहीं लेंगे और कोविड के दौरान विदेशों से हमने मदद ली। बड़े बड़े प्लेन्स भर के ऐसी चीज़ें जो उस वक्त ज़रूरत थी देश को, वो बाहर से आई, विदेशों से हमने मदद ली थी। लेकिन फिर भी मैं ये जानना चाहूँगा कि सीकर में जो हुआ, इसकी शायद कम ही लोगों ने उम्मीद की होगी, आपने शायद ही ऐसी उम्मीद की होगी कि सीकर में तीसरी बार स्वामी सुमेधानंद सरस्वती एमपी नहीं बनेंगे। क्या लगता है, क्या कारण इसका रहा होगा कि स्वामी जी बहत्तर हज़ार वोटों से अमराराम से पीछे वो रह गए और अमराराम सांसद बन गए?
देखिए, स्वामी सुमेधानंद जी ने पिछले दस वर्षों में आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में इस क्षेत्र के विकास में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। आदरणीय स्वामी जी के प्रयासों से जिस रेलवे स्टेशन पर हम देखते थे कि यूपीए के समय में तो रेलवे स्टेशन बंद ही हो गया था, रेलें बंद हो गई और उससे पहले भी छः सात ट्रेन से ज़्यादा नहीं चला करती थी। स्वामी जी के प्रयासों से आज इक्यावन से ज़्यादा ट्रेनें इस क्षेत्र में चल रही है। रेल परिवहन के मामले में हमारा जिला नंबर वन श्रेणी में आया, ये आदरणीय सुमेधानंद जी के ही प्रयास थी। इसी प्रकार से जिस प्रकार से मेडिकल कॉलेज हमारे यहाँ खुला, सीकर जिला और सीकर शहर शिक्षा नगरी के रूप में तो प्रदेश में अग्रणी होता जा रहा था, किंतु जिस प्रकार से मेडिकल कॉलेज खोलने का काम किसी ने किया तो स्वामी सुमेधानंद जी के प्रयासों से आदरणीय मोदी जी ने किया। किंतु कुछ इस प्रकार की खामियां रह गई। एक तो कार्यकर्ताओं में अति आत्मविश्वास था, कि मोदी जी के नेतृत्व में मोदी जी के नाम से हम चुनाव जीत ही रहे हैं, तो कार्यकर्ताओं के आत्मविश्वास की वजह से कुछ कमजोरियां रह गई। साथ में जो विपक्ष के लोग थे वो जनता को गुमराह करने में कामयाब हो गए। उन्होंने जनता से को गुमराह करने का काम किया कि संविधान खत्म हो जाएगा। आदरणीय मोदी जी लोकतंत्र में विश्वास करने वाले नेता हैं, इस देश को आगे बढ़ाने वाले नेता हैं, संविधान में विश्वास करने वाले नेता हैं, किंतु हमारे क्षेत्र की भोली भाली जनता को गुमराह करने का काम विपक्ष के लोगों ने किया, जिसकी वजह से हमको वोट कम मिले, विपक्ष को वोट ज़्यादा मिले, इसलिए चुनाव हारे।
अच्छा, स्वामी जी की कुछ ऐसी प्लानिंग रही होगी या ऐसे कुछ काम हैं जो कि अब होने थे या फिर जो लंबित हुए या जिनको गति मिलनी थी, अब ऐसे में अगले पाँच साल में आप यहाँ के जो सांसद अब हैं कॉमरेड अमराराम, उनसे क्या उम्मीदें कर रहे हैं और क्या आप लोगों की तरफ से उनको सहयोग मिलेगा कि जो काम थोड़े बाकी हैं उनको आगे किया जाए, करवाया जाए?
देखिए, कॉमरेड अमराराम इस क्षेत्र से कई बार विधायक रहे हैं दोत से, और उस समय उनकी कार्यशैली सबने देखी। उनका विकास से कोई लेना देना दूर तक का है नहीं, न उनके विकास की कोई सोच, न उनका विकास कोई विजन। उनका विजन केवल आंदोलन करना है, छात्र राजनीति के माध्यम से गुंडे तैयार करना है, वो अपने काम में काम करेंगे। किंतु हम आदरणीय सांसद सुमेधानंद जी के साथ में मिलकर के इस क्षेत्र के विकास में आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जिस प्रकार की जो योजनाएं यहाँ की लंबित रही है उनको निश्चित रूप से पूरा करने का काम करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी में भी बहुत सारे ऐसे नेता होंगे जो छात्र राजनीति से आए होंगे, तो क्या वो भी गुंडे हैं?
भारतीय जनता पार्टी के बहुत सारे नेता ऐसे हैं जो छात्र राजनीति से आए हैं, निश्चित रूप से आप ठीक करें, किंतु भारतीय जनता पार्टी ने कभी भी इस प्रकार के संस्कार नहीं दिए कि वो छात्र राजनीति के माध्यम से गुंडे तैयार करने का काम करें। भारतीय जनता पार्टी का मैं आज जिलाध्यक्ष हूँ, मैं छात्र राजनीति से ही आया हूँ। छात्र राजनीति से लेकर के आज तक मेरे ऊपर किसी प्रकार का कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, किसी प्रकार की कोई आपराधिक घटनाओं में मैं लिप्त नहीं रहा। भारतीय जनता पार्टी के बहुत सारे नेता ऐसे हैं जो ज़मीन से निकल करके ऊपर तक आए हैं। हमारे घनश्याम तिवारी जी सी एस के कॉलेज के प्रांगण से निकले हुए छात्र नेता थे, उनके ऊपर इस प्रकार के कोई आक्षेप नहीं है। लेकिन इनकी तो मैं दर्जनों की संख्या में काउंटिंग करा सकता हूं जिनके दस, बीस, तीस तक मुकदमे लगे हुए हैं। आपराधिक घटनाओं में इनके छात्र नेता लिप्त रहे, इनके बहुत सारे छात्र संघ के अध्यक्ष यहाँ से जीते, उन छात्र संघ के अध्यक्षों के ऊपर कई मुकदमे लगे हैं। तो इन्होंने क्या तैयार किया है हमको बताने की ज़रूरत नहीं है, प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती है।
बहुत धन्यवाद। अशोक जी हमारे साथ हैं, आप नगर परिषद में नेता प्रतिपक्ष हैं। सीकर में बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जो शहर में व्याप्त हैं और जहाँ पे भी ऐसा लगता है कि अगर एक अच्छा सांसद हो तो काफ़ी चीज़ों का समाधान हो सकता है, निराकरण हो सकता है। अभी जो बाईपास पे जो फ्लाईओवर बन रहा है वो भी जी स्वामी जी ने कुछ ही दिन पहले उसका जो उद्घाटन शिलान्यास है जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। आपको क्या लगता है शहर को कैसे एक अच्छा सांसद है जो बेहतर बना सकता है?
माननीय स्वामी जी ने पिछले दस साल में यहाँ सांसद रहते हुए ऐतिहासिक कार्य सीकर जिले के लिए किए हैं। हम सबको पता है जिस आप जिस हिसाब से ये आप फ्लाईओवर की बात कर रहे हो, रेलवे के क्षेत्र की बात हो, खाटू के अंदर डीपीआर बनाने की बात हो, खूब सारे हाईवे उन्होंने बनाए हैं, अंडरपास हो और ब्रिज हो, सारे तमाम प्रकार के कार्य माननीय स्वामी जी ने दस साल के अंदर सीकर को एक नई दिशा देने का काम किया है। भारतीय जनता पार्टी के जनप्रतिनिधि के रूप में उन्होंने सीकर जो एक शैक्षिक नगरी है, किस प्रकार से वो आगे बढ़े उसको लेकर काम किया। आगे का भी रोड मैप उनके पास था। एक सीकर को विकास की एक संभाग जो बना है, नई ऊंचाइयों की ओर निश्चित ही लेकर वो जाते, लेकिन कहीं ना कहीं चुनाव के अंदर अनेक प्रकार की जो भ्रांतियाँ रही, जनता को गुमराह करने का काम हुआ, निश्चित ही हम यहाँ सीकर के अंदर असफल रहे। लेकिन फिर भी राजस्थान के अंदर हमारी सरकार है और केंद्र के अंदर भी मोदी जी शपथ लेने जा रहे हैं, तो मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता विकासवादी सोच रखने वाला है। यहाँ का प्रत्येक कार्यकर्ता हो, जो भी कार्यकर्ता है, नेता है, सब लग के सीकर का कैसे विकास हो इसको लेकर आगे भी वो अपना पूरा योगदान देने का काम करेंगे। सीकर में क्या-क्या संभावित चीज़ें हो सकती है इसको लेकर निश्चित ही हमारी जो स्टेट की गवर्नमेंट है, चाहे सेंटर की गवर्नमेंट है, हम सबको पता है यमुना जल का बड़ा समझौता हमारे सीकर के लिए है, और चाहे रेलवे के प्रोजेक्ट हो, चाहे ये पुलिया का प्रोजेक्ट हो, ये सारे विधिवत रूप से पूरे करने का काम किया जाएगा।
सीकर का फ्लाईओवर ऐसा था जिसके जो मुख्य फ्लाईओवर है, पिछले दस साल से लोग ये इंतज़ार कर रहे थे कि सांसद स्वामी सुमेधानंद, जिनका रेलवे में जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया, तो ये काम भी होगा, लेकिन दस साल तक वो हो नहीं पाया। डबल इंजन की सरकार भी अब बनी, उसके बाद ये गति पकड़ता, लेकिन अब स्वामी जी सांसद नहीं रहे। तो क्या आप, क्या हम सीकर के लोग उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले पाँच सालों में इस पुलिया का काम हो जाएगा, फ्लाईओवर, जिसकी वजह से शहर के लोगों को बहुत परेशानी होती है?
निश्चित ही कोई जनप्रतिनिधि यदि उस क्षेत्र का सरकार के अंदर भागीदार होता है तो उसकी आवाज़ सशक्त रहती है, एक अच्छे प्लेटफॉर्म पर मजबूती के साथ वो अपनी क्षेत्र की आवाज़ उठा सकता है। ये कहीं ना कहीं निश्चित ही हमारे लिए कमी की बात रहेगी, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ विश्वास के साथ कि हमारे भारतीय जनता पार्टी का जो ढांचा है वो इस प्रकार का है कि हम सब लोगों का लक्ष्य एक ही रहता है कि हमारा क्षेत्र विकसित हो। हमारी राजनीति का जो मूल सिद्धांत है उसमें निश्चित ये है कि हमारे क्षेत्र का विकास बेहतर से बेहतर हो। जो भी इस प्रकार के काम है, हमारी गवर्नमेंट है, उसके माध्यम से हम वो सारे काम करवाने के प्रयास करेंगे कि हमारा सीकर एक संभाग हेडक्वार्टर के नाते एक सशक्त रूप से एक क्षेत्र का भौगोलिक दृष्टि को देखते हुए अच्छा डेवलपमेंट हो।
बहुत धन्यवाद। सब आप लोग बात कर रहे हैं, आपसे मैं जानना चाहता हूँ आपकी क्या उम्मीदें हैं? मोदी जी प्रधानमंत्री बन रहे हैं तीसरी बार, तो अगले पाँच साल में क्या चाहते हैं आप, क्या करें वो?
देखो, सबसे पहले तो मोदी जी को शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। वो तीसरी बार प्रधानमंत्री बन रहे हैं, वो नेहरू जी का रिकॉर्ड तोड़कर बन रहे हैं। और मोदी जी से को तो सब पता है, क्योंकि वो शेखावाटी को चाणक्य की भूमि मानते हैं, इसलिए उनको शेखावाटी की पूरी नज़र है कि भाई शेखावाटी में कितना विकास करवाना है। वो विकास के मामले में पीछे नहीं हटते हैं। लेकिन एक बात और उन्होंने कही थी कि जो मध्यम वर्ग है उनका विशेष ख्याल रखा जाएगा इस बजट के अंदर, क्योंकि जो मध्यम वर्ग की कमर जो टूट गई थी ना महंगाई से, उस पर भी थोड़ा अंकुश लगेगा।
पिछले दस सालों में?
नहीं, कोई कोरोना काल के बाद में जो परिस्थितियाँ बनी थी ना, उसमें जो गरीब मध्यम वर्ग थोड़ा सा घुटन सी महसूस करने लग गया, तो वो भी उन्होंने महसूस की है, तो उनमें भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी आम आदमी को, ऐसा पता है। महिलाओं के लिए भी बहुत उम्मीद है कि महिलाओं को लखपति योजना से जोड़ेंगे। ऐसे बहुत से कार्य हैं, जैसे उज्ज्वला योजना हो, जैसे आम लोगों की बहुत उम्मीद है मोदी जी से, इसलिए उनको तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाए हैं।
अच्छा, जैसे सीकर इस बार एनडीए को नहीं मिला, चूरू, झुंझुनू, नागौर ये नहीं मिला, तो इसकी वजह से ऐसे नाराज़गी तो नहीं हो जाएगी कि इधर से सांसद नहीं मिला तो काम ज़्यादा नहीं करा?
नहीं, अब ज़्यादा काम होगा, हमें तो उम्मीद ही ज़्यादा है कि भाई, क्योंकि अब फोकस ज़्यादा होगा ना, अब जो अगली बार हम इससे भी ज़्यादा सीटें लेकर आएंगे।
बहुत जी बढ़िया। सब आप बताएं, आप क्या उम्मीद रखते हैं, क्या हो अगले पाँच साल में?
पाँच साल में यही है इस क्षेत्र में मोदी जी सोचेंगे क्या कमी रही कि जिसका ये परिणाम रहा, तो उन खामियों पे का, काम होगा और ज़्यादा होगा।
अच्छा, मोदी जी को अगर आप मैसेज देना चाहें, आप बताना चाहें, आप ही से पूछ लें मोदी जी कि बताओ भाई सीकर में क्या क्या कराना है, तो आप कौन कौन से काम बताएंगे?
सबसे पहले सर्वप्रथम तो यहाँ की वो ट्रैफिक की व्यवस्था जो पुलिया फोर लेन फोर लेन हो, जो केंद्र का ही विषय है, और रेल के माध्यम से भी कुछ बढ़े, जो बड़ी बड़ी जो सिटियाँ हैं जो सीकर से सीधा जुड़ाव और व्यापार बढ़े।
जी बहुत धन्यवाद। आप भी मोदी जी को कोई काम बताना चाहें तो बता दें।
जी, हमारे प्रधानमंत्री जी बहुत अच्छे हैं, काफ़ी काम कराएंगे, उनकी सूझबूझ इतनी अच्छी है कि बहुत ही अच्छा काम कराएंगे, हमें उम्मीद है उनसे और बहुत ही अच्छा काम कराएंगे, ऐसी उम्मीद है।
बहुत धन्यवाद। सब आप क्या कहना चाहेंगे इस विषय पे? अरे ये बता दिया, आप अपने मन की बात बता दो हमें, आप अपने मन की बात बता दो, आप आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए पाँच साल में?
ये बता दिया ना। अरे अरे। नहीं, सब बढ़िया होगा। जो यहाँ जैसे राजस्थान में बीजेपी की सरकार है और केंद्र में भी है, तो सब बढ़िया करेंगे काम।
चलिए, बहुत धन्यवाद। आप सुन रहे थे बीजेपी के सीकर के जिलाध्यक्ष कमलजीत सिखवाल को, नगर परिषद में नेता प्रतिपक्ष अशोक जी चौधरी और उनके अन्य साथियों को। आपने बताया कि किस तरीके से अगले पाँच साल में प्रधानमंत्री मोदी से वो उम्मीद रखते हैं कि सीकर और आसपास के क्षेत्र की भलाई के लिए वो काम करें। भले ही यहाँ से सांसद इस बार जनता ने भारतीय जनता पार्टी का चुनकर ना भेजा हो, लेकिन उसके बावजूद भी प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा सीकर और आसपास के क्षेत्र को विशेष चीज़ें देने का या कुछ ऐसी सौगातें मिलने की उम्मीद भारतीय जनता पार्टी के लोग करते हैं, ताकि आने वाले चुनावों में भारतीय जनता पार्टी को यहाँ से एक बार फिर से उनका सांसद मिल सके, उनका विधायक मिल सके। उम्मीद करते हैं कि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने के बाद सीकर और शेखावाटी का विशेष ध्यान रखेंगे। आप सीकर के सीकर के लिए क्या सौगातें प्रधानमंत्री से चाहते हैं, आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। sikar sandesh के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।